नमस्कार दोस्तों, welcome to nursingSmart। NursingSmart के YouTube channel में आपका स्वागत है। सबसे पहले NORCET 2020 में जितने लोग भी सेलेक्ट हुए हैं उन सबको NursingSmart फैमिली की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोस्तों, व्हाट्सएप पे इतने क्वेरीज आ रही हैं। क्वेरीज क्या हैं, जिज्ञासा होती है, जॉब लगने जा रही है तो जिज्ञासा होती है कि पहली सैलरी क्या मिलेगी मुझे। और इस कंटिन्यू, कंटिन्यूएशन में मैंने सोचा क्योंकि क्यों ना एक छोटा सा वीडियो ही बना दिया जाए। चूँकि मेरी वेबसाइट जो है वो अंडर कंस्ट्रक्शन है, थोड़ी सी रिनोवेशन में है, और वहाँ का जो ये सैलरी का मैंने पीडीएफ डाल भी रखा है, लेकिन वो उसकी वो परमिशन ग्रांट, ग्रांट जो है वो गूगल ड्राइव से ओके नहीं थी, क्लियर नहीं थी, इसलिए मैंने सोचा एक वीडियो ही बना देता हूँ। हर आ, कोई वहाँ तक पहुँच भी नहीं पा रहा था। तो दोस्तों, ये आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे कि ये पे फिक्सेशन है Nursing Officer की, जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट में काम, जिनकी जॉब लग रही है दिल्ली गवर्नमेंट हॉस्पिटल में। ये जुलाई 2009 का 19 का जो मैंने लिखा हुआ है, इसका मीनिंग ये है कि ये जुलाई 19 तक का जो डीए है उसके हिसाब से सैलरी है। आप बोलोगे सर पुरानी सैलरी बता दी, नहीं, कोविड नाइन्टीन की वजह से सभी को पता है मार्च में सेंट्रल गवर्नमेंट ने हमारा जो डीए है वो फ्रीज कर दिया था। फ्रीज का मतलब I think, मतलब अब आपके लिए टेक्निकल टर्म्स हैं, इतने मुश्किल नहीं होंगे, इतनी अच्छा इतना बड़ा एग्जाम क्लियर करके आए हो आप लोग। फ्रीजिंग का मतलब है कि जहां था वहीं का वहीं रोक दिया, डीए बढ़ता रहेगा लेकिन जितना था 17% पे रोक दिया था। यहां पर आप देख सकते हैं डीएनएस अलाउंस ये 17% पर आपको मिल रहा है, बेसिक का जो 17% मिल रहा है। मतलब उस जनवरी 2020 का डीए बढ़ा वो नहीं दिया गया, जुलाई में भी बढ़ाया गवर्नमेंट ने वो नहीं दिया, जनवरी जो अभी आ गया है इसका डीए बढ़ेगा नहीं दिया जाएगा, अनाउंस होगा नहीं दिया जाएगा। जो कमिंग जुलाई है उसको हमें बढ़ा हुआ डीए मिलेगा, ठीक है ना। इसके बीच का डीए जो है वो जो एरियर्स जो थे वो हमारे चले गए हैं, वो हमें नहीं मिलेंगे। और जो भी 30 या 31% जो डीए हो जाएगा उस दिन मैं आप चाहेंगे कभी वीडियो रिवाइज कर देंगे, अदरवाइज आप सब लोग समझने लग जाएंगे। इसलिए दोस्तों आज की डेट में आपको जो सैलरी मिलेगी वो यही सैलरी मिलेगी जो आपको यहाँ पर स्क्रीन पे नजर आ रही है, ठीक है। तो आते हैं इसके डिस्क्रिप्शन पे कि क्या क्या है इसके, ये कंपोनेंट्स क्या क्या लिखे हुए हैं मैंने इमोलमेंट्स में। दोस्तों आप Nursing Officer की जो पोस्ट है सेंट्रल गवर्नमेंट में या दिल्ली गवर्नमेंट के हॉस्पिटल्स में, अभी अभी जो दिल्ली गवर्नमेंट में DSSSB ने जो एग्जाम लिया था और जो लोग रिक्रूट हुए हैं या होते जा रहे हैं, अभी भी अपॉइंटमेंट चल रही हैं, ज्वाइनिंग चल रही है, आप सभी को सेवन्थ पे कमीशन के बेसिस पर पे मैट्रिक्स लेवल सेवन पर एंट्री मिलेगी और पे मैट्रिक्स सेवन पर जो बेसिक है हमारा वो चौवालीस हजार नौ सौ रुपये का बेसिक है। सिक्स्थ पे में, सिक्स्थ पे कमीशन के हिसाब से हमारा ग्रेड पे छियालीस सौ था, बेसिक सत्रह हजार एक सौ चालीस थी और वो बेसिक अब हमारी पे मैट्रिक्स लेवल सेवन पर चौवालीस हजार नौ सौ है। हमारी सैलरी में जितने भी अलाउंसेज हैं वो इसी के इर्द गिर्द घूमेंगे, इसी के चारों तरफ में। अब देखिए यहाँ पर डियरनेस अलाउंस आज की डेट में भी सत्रह परसेंट है, ठीक है ना, और चौवालीस हजार नौ सौ का सत्रह परसेंट निकालेंगे तो सात हजार छह सौ तैंतीस आता है ये डियरनेस अलाउंस। दोस्तों जैसे ही जुलाई आएगा तीस परसेंट आपका डीए हो जाएगा, इकतीस परसेंट हो जाएगा, मतलब मिनिमम थर्टी परसेंट मानी मान के चलिए आप, तीस या इकतीस परसेंट, तो ये आपका डीए जो है वो इसका वो तीस परसेंट के करीब आप निकाल सकते हैं जितना भी आएगा ये, ठीक है ना, टेन प्लस चला जाएगा, ट्वेल्व थाउजेंड के करीब आ जाएगा, ओके, ट्वेल्व या थर्टीन के करीब चला जाएगा। नेक्स्ट आता है हाउस रेंट अलाउंस। दोस्तों जो चार तो मेट्रो सिटीज है हमारे देश की, ठीक है ना, एक्स कैटेगरीज के अंदर आती हैं, मतलब एक्स वाई जेड कैटेगरीज बना रखी है सिटीज की हाउस रेंट अलाउंस के लिए। तो आप किस कैटेगरी के अंदर आते हैं? जो AIIMS में रिक्रूट हुए हैं, दिल्ली में रिक्रूट हुए हैं, एक्स कैटेगरी में आते हैं, मेट्रो सिटी है। हाउस रेंट अलाउंस आपको 24% के हिसाब से मिलेगा, जो इस बेसिक का 24% दस हजार सात सौ छिहत्तर आता है। और मैं देखिए सारे AIIMS मैं रिव्यू नहीं कर पाऊंगा, आई थिंक कोई भी AIIMS है, कल्याणी का मुझे थोड़ा सा डाउट है, कल्याणी शायद अब कोलकाता से कितना दूर है, अगर कोलकाता के एरिया में ही वो आता है तो आपको 24% मिलेगा। मुझे देखना होगा गूगल में मैप्स मुझे सर्च करना होगा और किसी की क्वेरी आएगी तो मैं सर्च करके बता भी दूंगा उसको कि कल्याणी AIIMS में हाउस रेंट अलाउंस क्या मिल रहा है या क्या मिलेगा। तो ये 24%, अदरवाइज और जितने भी AIIMS हैं वो सारे के सारे वाई कैटेगरीज में है, जेड कैटेगरी में कोई भी नहीं है। जेड कैटेगरी में गांव का एरिया आ जाता है तो आई थिंक कोई भी नहीं है जेड कैटेगरी के अंदर, जितना मुझे मैं समझता हूँ बेसिक मतलब सुपरफिशियल इस चीज़ को। दोस्तों हाउस रेंट अलाउंस में एक और प्लस अब आपको देखने को यहाँ पर मिलेगा। हाउस रेंट अलाउंस के लिए जब सेवन्थ पे कमीशन की लड़ाई लड़ी जा रही थी Nursing ऑफिसर्स एसोसिएशन के द्वारा, तो हाउस रेंट अलाउंस जो है वो पहले तीस परसेंट हुआ करता था, गवर्नमेंट ने इसको चौबीस परसेंट कर दिया और थोड़ा सा कुछ मतलब वो तो सभी ने लड़ा इसके लिए, तो हाउस रेंट अलाउंस में थोड़ा सा चेंज किया गया। और क्या चेंज किया गया, अभी तो चौबीस परसेंट ही मिलेगा, लेकिन जब कभी भी ये डियरनेस अलाउंस डीए जो है वो 25% प्लस हो गया, 25% प्लस हो गया, तो ये डीए जो है इसका, सॉरी ये हाउस रेंट अलाउंस जो है इसका रेट कितना हो जाएगा, 27%। आई रिपीट 27%। और जब कभी ये डियरनेस अलाउंस, जब कभी ये डियरनेस अलाउंस 50% हो जाएगा, हाउस रेंट अलाउंस 30% के रेंट से मिलेगा। तो दोस्तों जुलाई की जो सैलरी आपको मिलेगी वो 100% आप ये मान के चलिएगा कि हाउस रेंट अलाउंस जो है आपको आपकी बेसिक का 27% मिलने वाला है।
यहां पर एक चीज और बता दूं, कुछ लोगों की क्वेरी रहेगी कि सर मुझे जुलाई में क्या इंक्रीमेंट मिलेगा क्या? इसके लिए सीधा सा आंसर है नहीं। जो कोई भी इस एक जनवरी के बाद में ज्वाइन कर रहा है उसका next date of increment July 2022 होगी। एक जुलाई 2022 को आपका अगला इंक्रीमेंट लगा लगेगा पे में। जिन्होंने भी ये डी ट्रिपल एस बी के लिए एक अलग न्यूज बता दूं मैं, यहीं पर इंफॉर्मेशन, जो डी ट्रिपल एस बी में दिल्ली गवर्नमेंट में रिक्रूट हुए हैं उनके लिए इंफॉर्मेशन बता दूं, जिन लोगों ने एक जनवरी तक ज्वाइन कर लिया है, जिन लोगों ने एक जनवरी को भी ज्वाइन कर लिया है, एक से दो नहीं, एक जनवरी या एक जनवरी से पहले मतलब दिसंबर में, नवंबर में, अक्टूबर में ज्वाइन कर लिया है, उन्हें उनकी नेक्स्ट डेट ऑफ इंक्रीमेंट एक जुलाई 2021 ही है। लेकिन अभी AIIMS NORCET के थ्रू रिक्रूट होने वाले जितने भी Nursing ऑफिसर्स होंगे उनकी नेक्स्ट डेट ऑफ इंक्रीमेंट है वो एक जुलाई 2022 होगी। तीसरे चौथे कंपोनेंट पे चलते हैं, ट्रांसपोर्ट अलाउंस। दोस्तों ट्रांसपोर्ट अलाउंस हमें इस ग्रेड पे पर, मतलब छियालीस के ग्रेड पे पर या फिर पे, पे मैट्रिक्स लेवल सेवन पर छत्तीस सौ रुपये फिक्स है, ठीक है ना। चौवन सौ रुपये पर जब पहुंचेंगे मतलब आप बीस साल के बाद में, वो चीज़ें अलग हैं, बदलेगा उससे पहले बदल जाएगा, वो अमाउंट बदल जाएगी, कैटेगरी नहीं बदलेगी, लेकिन जब 2026 में पे हमारा रिवाइज होगा। ट्रांसपोर्ट अलाउंस फिलहाल छत्तीस सौ रुपये है, लेकिन ट्रांसपोर्ट अलाउंस में हमें डीए भी मिलता है और ये डीए का जो रेट है वो जो अभी सत्रह परसेंट है तो इसका सत्रह परसेंट आपको और मिल गया है। जुलाई में जो भी तीस या इकतीस परसेंट होगा तो इसका तीस इकतीस परसेंट और मिल जाएगा, ठीक है। दोस्तों Nursing अलाउंस हमारा सेवेंटी टू हंड्रेड है, फिक्स है। इसके अलावा ड्रेस अलाउंस जो है हमें मंथली मिलता है, जो पहले यूनिफॉर्म अलाउंस के नाम से था, अब ड्रेस अलाउंस कहलाता है। तो ये फिलहाल अठारह सौ रुपये है पर मंथ आपको मिलेगा। ये टोटल इमोलमेंट्स आपके मेट्रो सिटी में आज की डेट में 76,521, एक रुपए का भी ना इधर ना उधर दोस्तों। कोई बोलेगा ना कि भी एक रुपए, एक रुपए का भी फर्क नहीं मिलेगा दोस्तों। आपकी first day salary, first month salary यही होगी, ठीक है। अब कुछ डिडक्शंस हैं दोस्तों। जितने लोग जनवरी 2004 के बाद में रिक्रूट हो रहे हैं वो सभी अंडर नेशनल पेंशन स्कीम से, ठीक है ना, central pension scheme, national pension scheme के अंदर आते हैं, जिन्हें बेसिक प्लस डीए का, दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है वैसे देखा जाए तो ये जो जिन्हों जो ज्वाइन करने जा रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है और ऐसी चीजें पता होनी चाहिए आपको ना। बेसिक्स एडमिन के लोग, एक क्लर्क अपने आप को पता नहीं क्या समझने लग जाता है कि यार मेरे से मेरे को सारी चीजें आती हैं। आप लोग इस वीडियो को एक दो बार रिवाइज करके देख लो, आई थिंक आई थिंक ऐसे समझ में आ जाएगा, पेपर वगैरह बेसिक है, आपको समझ में आती है चीजें। इस बेसिक प्लस डीए इन दोनों को प्लस कीजिए, इसका टेन परसेंट निकाल लीजिए, वो आपका डिडक्शन होगा इस सीपीएस में, एनपीएस में अंडर सेक्शन 80 सीसीडी 1, ठीक है ना, ये आपका सीपीएस डिडक्ट होगा, इससे आपको पेंशन मिलेगी। आप बोलोगे सर इससे क्या पेंशन मिलेगी, कितनी पेंशन मिलेगी? घबराइए नहीं दोस्तों, गवर्नमेंट की भी अपनी तरफ से कुछ कंट्रीब्यूशन करेगी। पिछले साल अप्रैल के पहले गवर्नमेंट भी 10% ही मिलाती थी, लेकिन अप्रैल 2020 के बाद में, सॉरी 19 के बाद में सरकार ने इसमें अपना कंट्रीब्यूशन जो है वो 14% कर दिया है। मतलब इस बेसिक प्लस डीए का 14% जो है वो गवर्नमेंट आपको इसमें मिलाएगी। आपके पीएफआरडीए में एक अकाउंट खुलेगा, प्राण नंबर आपको मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, यूजर आईडी पासवर्ड मिलेगा, जो कि मैं अभी कभी आप बोलेंगे तो मैं उसके लिए भी एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि कैसे कैसे क्या क्या स्कीम्स हैं, आपको कौन कौन सी कंपनियां ऑप्ट करनी है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा। वो सारा पैसा आपका तीन कंपनियों के अंदर जमा होगा और तीन कंपनियां आपको जो है वो खुद को ऑप्ट करनी होंगी। अदरवाइज गवर्नमेंट, अगर आप कुछ ऑप्ट नहीं करते हैं तो गवर्नमेंट अपने हिसाब से डिफॉल्ट तीन कंपनी जो है वो अपनी तरफ से ऑप्ट कर देगी आपके। आप कभी भी चेंज भी कर सकते हैं फंड मैनेजर्स के पैसा जो भी मतलब चार्जेस हैं वो लग करके। इसके अलावा दिल्ली गवर्नमेंट में आपको एक कंट्रीब्यूशन देना होता है सेंट्रल गवर्नमेंट का। ऑनेस्टली स्पीकिंग सीजीएचएस फैसिलिटी में I don't know अभी कंट्रीब्यूशन जा रही है या नहीं जा रही, I think जा रही है। आ, ये six hundred fifty rupees per month. इसका फ़ायदा क्या है, आपको एक कार्ड मिलेगा सेंट्रल गवर्नमेंट में, आपको एक प्लास्टिक कार्ड मिलता है जिसकी हेल्प से आप और आपके डिपेंडेंट्स हेल्थ का बेनिफिट ले पाएंगे। जितने भी एम्पेनल्ड प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, डायग्नोस्टिक सेंटर्स हैं, उनमें और कितना भी खर्चा हो जाता है उसका वो एक पर्टिकुलर लिस्ट बनी हुई है जिसके हिसाब से आप वहाँ जा सकते हैं, अपना ट्रीटमेंट करवा सकते हैं, अपने डिपेंडेंट्स का ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। ये एक central government employees insurance scheme है और ये ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम होती है actually. Central government group employees insurance scheme होती है एक्चुअल में ये। तो इसका साठ रुपये आपको पर मंथ डिडक्ट होगा एज ऑन डेट। तो ये डिडक्शंस हैं आपकी पाँच हज़ार नौ सौ तिरसठ रुपये। इसके अलावा deduction as per facility protocol यानी इंस्टीट्यूशनल प्रोटोकॉल, जो इनकम टैक्स रूल्स हैं, आपका इंस्टीट्यूट आपका कितना house rent sorry income tax जो है वो काटना शुरू करेगा। आ, इस सैलरी पे आपका लगभग साल में साठ से सत्तर हज़ार रुपये तो इनकम टैक्स बनेगा ही बनेगा। न्यू जो आया है फॉर्मूला या आप कौन सा पैटर्न ऑप्ट करते हैं वो आप पे डिपेंड की करेगा। फिलहाल तो आप पुराना ही ऑप्ट कीजिएगा। इस साल तो कुछ आपका टैक्स बनेगा नहीं, तीन महीने की सैलरी बनती है, तीन महीने की भी नहीं, दो महीने की फरवरी तक recruitment होगी, टाइम लगेगा, तो नेक्स्ट ईयर से वापस डिस्कस कर लेंगे। NursingSmart के साथ बन के रहिएगा। तो दोस्तों ये था छोटा सा मतलब डिस्क्रिप्शन कि नर्सिंग ऑफिसर्स की पे फिक्सेशन क्या है एट recruitment, ऑन recruitment. और एक बार फिर से सभी जो AIIMS NORCET क्लियर करके AIIMS जो डिफरेंट डिफरेंट AIIMS हैं उनमें रिक्रूट होने जा रहे सभी Nursing ऑफिसर्स को NursingSmart फैमिली की तरफ से।